नमस्कार किसाने वं बागवन भाईयों कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ कि सब बढ़िया और सबस्त होंगे तो आज पुना अपने खेत पर आया हूँ जहां पर हमने गोफी की खेती की हुई है तो गोफी में इससे पहले सब्जी मंडी जो हमारी मंडी है नजदी कि इधर बंजार सब्जी मंडी तो उधर बेचकर आभी जुका हूँ बाफस जिसकी में वीडियो आपको पिछली दिखाऊंगा इसमें एड करके मैंने अपने दूसरे चैनल पर अपलोड कर दी थी तो आज की जो वीडियो है उसमें आपको गोफी के बारे में एक अच्छी टेक्न पड़ेगी तो आई जादा वातना करते हूं मों उस वीडियो प्रक्रिया पर आपको लेके चोलते हैं तो किसानव बागवन भायों यह खेत है जहां पर आपको दिख रहे हैं गोबी के पोधे तो इसमें आपको शाइद फूल दिखी ने रहे ऐसा क्यूं है बाकि जो उप पूलों को ढखा हुआ है पत्तों के द्वारा अब आप देखेंगे कि आपको दिखाऊंगा कि मैं जैसे यह पत्ता में रखा हुआ है इसके मुझे देखी कितना अच्छा फूल है इसकी साइज भी बहुत बड़ी है कम से कम 2 kg का होगा इस तरह से मैंने पत्तों के द्वार यह देखिए पते देखिए मुर्जा चुके हैं दो तीन दिन हो चुके हैं इनको पत्तों को द्वारा ढटा हुए यह देखें कि अ कि आगे भी दिखाऊंगा वहां इसी तरह से में नैस पूरे खेट में एदेखिए guide इद देखिये ये देखिए ये दू किलो से बहुप जाटका एंपुल इद्धी क्धिए की थड़ा साओ्र आगे लेकर चलता हूं कर देखिये मिप प्तेलेख निद्ञामें yधि तरह पूरे खाटमने रख्य हुए है ताकि हमारा फूल सेफ रहे कि इधर आम नहीं नहीं रहे हैं इस तरह से आगे भी दिखांगी है इत्छी कितने बड़े बड़े फील तोन Communism inपक न से पत्ते पीले पढ़ रहे हैं और पानी जो इनको पर पढ़ रहा है और पीला पानी के उपर पढ़ रहा है थोड़ा होल का कलर पानी के द्वारा अलिक तरह हो रहा है तो यह वात है आप चाहें तो वह भी का जो पौदा होता है तो इसको आप इस तरह से चारों तरफ से बंद करके उपर जो रबढ़ाते हैं ठीक है रबबर को बान दीजिएगा रसल पर कम 50 त लगेगी ना बीमारी तुम्हे अच्छी तरह से अंदर पहुंच पाएगी फूल में ठीक है तो आप ही यह टेक्निक से अपना सकते हैं तो यह देखिए पोदेगा मेरे से भी ज्यादा जा चुकी है और पैर से बिल्कुल दोनों साथ ही खड़े हैं यह देखिए पोदेग देखिए एक शाल में ही मैंने रूथ डिपल्प कर लिए इदर तो गोभी अभी काफी है निकालनी है दो बार मैं सब जिमंडी ले चुका हूँ उस चैनल किया तो में वीडियो डाउनलोड करके आपके इस चैनल में डाल दूँगा आपके लिए ठीक है ज्यादा बात में क किसा तो मिलते है